नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपने boat के साइड से जो भी प्रोडक्ट लिया है, परचेज़ किया है, तो आप उसको कैसे track कर सकते हैं। और सेकंड लास्ट वो कि आपने जो प्रोडक्ट रिटर्न एंड रिफ़ंड के लिए डाला है तो आप उसको कैसे track कर सकते हैं। तो दोनों को ही मैं बड़े सिंपल वे में आपको क्लियर करने वाला हूँ। तो देर ना करते हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको अपना boat का जो एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ नीचे थ्री डॉट्स दिखेंगे, इन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ दिख जाएगा track your order. जो भी आपने ऑर्डर प्रोडक्ट परचेस किया उसको आप कैसे track करेंगे, तो आपको करना है track your order पे क्लिक। क्लिक करने के बाद ये आपको कोई भी सर्च बार ओपन करने के लिए बोलेगा, तो आप यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना। क्रोम ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार इंटरफेस सामने आएगा। तो आपको करना क्या है, आपको जो आपने ऑर्डर किया था, आपने परचेस किया था, उस पर एक ऑर्डर आईडी मिली होगी। उस ऑर्डर आईडी को यहाँ आपको फिलअप कर देना है। फिलअप कर देने के बाद आपको यहाँ track करना है। track करने के बाद आपके ऑर्डर की पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी, इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। यहाँ से आप पूरी तरह से उसको track कर सकते हैं, कहाँ पहुँचा है कहाँ नहीं, सब देख सकते हैं। और दोस्तों आप अगर boat की साइट ओपन कर रहे हैं, boat की साइट से देख रहे हैं, तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ थ्री लाइंस दिख रही होंगी लेफ्ट में अपर साइड, तो आपको इन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ दिख जाएगा track your order. आप यहाँ से भी उसको track कर सकते हैं साइट से जाके। एंड दोस्तों सेकंड लास्ट वो है कि आपने जो ऑर्डर रिटर्न रिफंड के लिए डाला है वो आप कैसे track कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना है, तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको यहाँ थ्री डॉट्स दिख रहे होंगे पहले की तरह, आपको यहाँ फिर से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ रिटर्न पॉलिसी पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको क्या, आपको यहाँ नीचे आना है। नीचे मतलब आपको scroll down and scroll up करना है, जिससे वो यहाँ पे एक मैसेज वाला ऑप्शन आता है वो आपको दिखने लगे। आपको scroll up and scroll down करना है थोड़ी देर तक और यहाँ देखना है वो मैसेज वाला ऑप्शन आ रहा है कि नहीं। ये देखिए दोस्तों आ गया है, यहाँ पे रेड कलर का आपको दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों मैं बता रहा हूँ boat के एप्लीकेशन में, तो आप यहाँ से देख सकते हैं ये ऑप्शन आ चुका है, इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप फर्स्ट टाइम आप अपने ऑर्डर को track करने जा रहे हो रिफंड और रिटर्न एंड रिफंड वाले को, तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ रिटर्न एंड रिफंड दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ दिख रहा होगा ब्लू कलर में रिटर्न एंड रिफंड, इस पर आपको फिर से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आएगा। खुलने के बाद आप यहाँ से एंटर कर सकते हैं। एंटर करने के बाद आप यहाँ से इसको बड़े ही आसानी से track कर सकते हैं। track ब्लू कलर का आपको दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ दिख रहा होगा सबमिट के लिए एंटर योर टिकट नंबर। तो ये टिकट नंबर कहाँ मिलेगा, तो ये आपके मैसेजर में आज आ गया होगा मैसेज में, मतलब आपने जो नंबर दिया था ना उस नंबर पे आपको ये टिकट नंबर भेज दिया जाएगा। और आपको क्या करना है, वो टिकट नंबर यहाँ पे फिलअप करना है और सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे यहाँ पे आपकी ऑर्डर से रिलेटेड आपने जो कुछ भी है वो दिखने लगेगा। और उसके बाद आप उसको कैसे track कर सकते हैं, ये कैसे पता कर सकते हैं कि वो कहाँ पहुँचा है, रिटर्न हुआ है कि नहीं, रिफ़ंड कब आएगा, उसके लिए आपको यहाँ दिख रहा होगा track your order blue colour में, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा लोडिंग ले रहा है, उसके बाद कुछ इस प्रकार का आपके सामने खुल के आएगा। तो आप यहाँ से उसको देख सकते हैं ये कहाँ पे पहुँचा है कहाँ नहीं। इस प्रकार से आप बिल्कुल ऐसे ही आपको देखेगा कि आपका रिटर्न जो आपने किया है वो कहाँ पहुँचा है कहाँ। वैसे तो दोस्तों जो आपने रिटर्न किया है, रिटर्न एंड रिफंड के लिए डाला है, तो आपके जो आपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है आपको वहाँ पे मैसेज में भेज दिया जाएगा, ट्रैकिंग आईडी आप वहाँ से track भी कर।